Hello friends, welcome to your own channel Daily Stock. तो आज हम बात करने वाले एक ऐसी मास मीडिया कंपनी के बारे में जिस कंपनी का जो पूरा बिजनेस है वो पूरा largest TV network, that is TV networks जो होते हैं उसके ऊपर पूरा इस कंपनी का बिजनेस बेस्ड है। और मेन ये कंपनी का जो बिजनेस है वो साउथ साइड ज़्यादा चलता है। और ये कंपनी फाउंड हुई थी 1993 में और इसकी मार्केट में सब्सिडरीज भी है, उनमें से मैं एक दो के नाम ले लूँगा, that is Sun Direct, Sun TV network Europe limited. तो इस तरह की कंपनियां भी इस कंपनी के अंडर काम करती है। तो आज हम बात करने वाले हैं आपके सामने सन टीवी नेटवर्क कंपनी के बारे में हम बातचीत करने वाले कि इस शेयर के अंदर आपको निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। सो वीडियो चालू करने से पहले तो मैं आपको बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को daily stock को आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि हम आपके लिए हर दिन एक अच्छी से अच्छी कंपनी का शेयर एनालिसिस लाएंगे। उसके साथ साथ में मार्केट रिलेटेड कोई भी कंपनी के कोई भी न्यूज़ होगी तो वो भी हम आपके सामने ज़रूर शेयर करेंगे। So let's begin. सबसे पहले तो हम देखेंगे सन टीवी नेटवर्क जो कंपनी है वो काम क्या करती है। That is it is engage in the business of producing and broadcasting satellite television and radio software programming in the regional language of South India. मतलब क्या हो गया, ये जो कंपनी है उसका जो मेन बिजनेस वो क्या है, टीवी, टीवी चैनल रिलेटेड इस कंपनी का काम है। बट मेन किधर है इसका कंपनी का काम, साउथ साइड पे। इसकी बहुत सारी ब्रांड्स भी है जिसके थ्रू ये कंपनी अपने जो रेवेन्यू है, बिजनेस मॉडल है वो तैयार अच्छे से कर पाता है। सन टीवी है, जेमिनी टीवी है, उदया टीवी है या फिर सूर्या टीवी है। इन सब चैनल का जो माध्यमिक जो प्रसारण होता है वो होता है साउथ साइड पे, तो उसके थ्रू कंपनी का revenue as well as business हो पाता है। हालांकि मैं आपको गारंटी दे सकता हूं कि आप में से बहुत सारे लोगों ने, अगर आप ये वीडियो देख रहे हो तो आपको इस कंपनी के बारे में नहीं पता होगा, बट ये कंपनी फंडामेंटली और बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव और बहुत ज़्यादा अच्छी भी है। तो हम चीज़ उनका चीज़ के बारे में बात करेंगे। उसके सेक्टर के हिसाब से अगर हम इस शेयर को कंपेयर भी कर लेते हैं, that is sector चल रहा है minus eleven point eighty one, that is negative. मतलब इसका जो पूरा सेक्टर है वो पूरा लॉस मेकिंग है। और इस शेयर का जो पी रेशियो है अभी वो कितना है, 14.56। तो मेरे हिसाब से तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। सेक्टर का जो पीबी है वो है 5.25 और इस शेयर का पीबी रेशियो कितना है 3.52, जो कि सेक्टर के मुकाबले काफ़ी अच्छा आपको देखने को मिल रहा है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी करते हो इस कंपनी के अंदर तो इसका इस कंपनी का जो डिविडेंड यील्ड है वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव है, that is 4.88% का डिविडेंड यील्ड है, जबकि सेक्टर का डिविडेंड कितना है, सिर्फ 1.09% पर। हालांकि ये एक मिड कैप स्टॉक है जिसका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो है 20,171 करोड़ रुपीस का और स्टॉक रैंकिंग है इसके 182। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल्स भी देख लेते हैं तो कंपनी का जो बिजनेस मॉडल है वो बहुत ज़्यादा सालों से अच्छे खासे ट्रेंड में प्रॉफिटेबिलिटी कंपनी मेंटेन कर पा रही है। सिचुएशन कितनी भी वर्स्ट क्यों ना हो, कंपनी का बिजनेस है वो हर साल अच्छे खासे ट्रेंड में चलता आ रहा है। 2017 से लेकर 20 तक आप देख ही सकते हो कंपनी का रेवेन्यू प्रॉफिटेबिलिटी कितनी अच्छी तरह से मेंटेन हो पा रही है। अगर 1920 की अगर हम बात करें, कंपेरिजन करें, 2019 में जब कंपनी का जो रेवेन्यू हुआ था वो था 4.02 थाउजेंड करोड़ रुपीज़, जो कि 2020 में भले ही गिरकर हो चुका है 3.78 थाउजेंड करोड़ रुपीज़, बट प्रॉफिटेबिलिटी में आपको इतना ज़्यादा डाउनफॉल देखने को नहीं मिला है। दैट इज़ 2019 में 1.43 थाउजेंड करोड़ रुपीस का जब कंपनी ने प्रॉफिट किया था वो 2020 में हो चुका था 1.38 थाउजेंड करोड़ रुपीज़। अब हम कंपनी की जो सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी वो ये कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न भी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगी। That is total promoter holding कितनी है इस कंपनी की, 74.99% की जो होल्डिंग है इस कंपनी की वो खुद के प्रमोटर्स के पास है। इसमें से लगभग लगभग पहले 5 टू 6% जो होल्डिंग थी वो पिछले एक दो क्वार्टर्स में प्लेज होल्डिंग थी, वो भी कंपनी ने जो प्लेज होल्डिंग थी उसको मार्केट से अपने शेयर अपने फिर से उसको खरीद लिया और उसके कारण कंपनी जो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है वो प्योर 74.99% की जो होल्डिंग है वो खुद के प्रमोटर्स के पास है, जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है कोई भी कंपनी के अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो। म्यूचुअल फंड होल्डिंग भी अच्छी है, that is 5.02 percentage. D I I का इस कंपनी में कोई इंटरेस्ट नहीं है, दैट इज़ 0%। और एफ आई आई का इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है 9.44%। और आप जैसे और मेरे जैसे जो रिटेल कैटेगरी के जो इन्वेस्टर्स होते हैं उन लोगों का इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है 10.52% पर। कंपनी के अगर हम फाइनेंशियल्स भी देखते हैं तो फाइनेंशियल्स भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे मुझे from the point of view the previous quarter, that is two thousand अगर हम सितंबर से पिछले के पिछले क्वार्टर की अगर हम बात करते हैं तब कंपनी का रेवेन्यू कंपनी ने जनरेट किया था 723 करोड़ रुपीस का, जिसके अगले क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू बढ़कर हो चुका था 823 करोड़ रुपीस और दिसंबर क्वार्टर में कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू है वो बढ़कर हो चुका है 1059 करोड़ रुपीस। तो कंपनी का रेवेन्यू हर क्वार्टर एक अच्छे खासे ट्रेंड में, एक आपको एक अच्छे खासे ट्रेंड में इंक्रीमेंटल फेज में आपको देखने को मिल रहा है। तो मेरे हिसाब से ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव और बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। ये तो कुछ नहीं, बट कंपनी जो नेट प्रॉफिटेबिलिटी है उसमें भी आपको एक अच्छा सा इंक्रीमेंटल फेज आपको देखने को मिल रहा है, that is 271 crore rupees, उसके नेक्स्ट क्वार्टर 342 करोड़ रुपीस और उसके नेक्स्ट क्वार्टर 445 करोड़ रुपीस का कंपनी का नेट प्रॉफिट कंपनी ने जनरेट किया है। और मेन की बात क्या है, कंपनी जो अपने टोटल एक्सपेंडिचर्स है उस पर भी अच्छा सा कंट्रोल रख रही है, that is 353 crore rupees, फिर उसके बाद 363 करोड़ रुपीज़ और उसके बाद 460 करोड़ रुपीज़। अगर हम कंपनी के रिटर्न रेशियोज भी कंपेयर करें तो रिटर्न रेशियोज भी कंपनी के मुझे ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे। दैट इज़ सबसे पहला जो रेशियो है रिटर्न रेशियो में वो है रिटर्न ऑन नेटवर्थ या फिर रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज, जो कि आपको बताता है कि कंपनी के मार्केट में जितने भी इक्विटी शेयर होल्डर्स हैं उन इक्विटी शेयर होल्डर्स के इन्वेस्टमेंट के ऊपर कंपनी का जो भी प्रॉफिट निकल कर आता है वो होता है कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी परसेंटेज, जो कि 2018 में था कंपनी का 24.21 परसेंटेज, 19 में 25.93 परसेंटेज और इस बार हो चुका है 24.19 परसेंटेज पर। अगर आर ओ सी की बात करें that is return on capital employed, जो कि कंपनी के जो भी इंटरेस्ट और टैक्स होता है उसको डिडक्ट करके जो कंपनी का टोटल प्योर जो कैपिटल होता है उस कैपिटल के ऊपर कंपनी कितना प्रॉफिट कमा रही है वो होता है कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड, जो था कंपनी का 2018 में 35.46 परसेंटेज, 19 में 38.43 परसेंटेज और 2020 में बढ़कर हो चुका है, सॉरी गिरकर हो चुका है 31.14 percentage. Return on asset percentage, company के मार्केट में जितने भी एसेट्स हैं उन एसेट के ऊपर कंपनी का जो भी प्रॉफिट निकल कर आता है वो होता है कंपनी का रिटर्न ऑन एसेट परसेंटेज, तो वो था कंपनी का 2018 में 21.52, उसके बाद अगले 2019 में 23.12 और 2020 में हो चुका है था वो 21.28 पर। लेवरेज रेशियो की अगर हम बात करते हैं तो लेवरेज रेशियो भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे मुझे। दैट इज़ अगर कंपनी के बारे में बात करें तो कंपनी डेट फ्री कंपनी है, that is debt to equity ratio हर साल कंपनी का है वो क्या है आपको नज़र आ ही रहा है, दैट इज़ 0.00। तो मतलब क्या कंपनी डेट फ्री कंपनी है, तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप इस कंपनी में निवेश करते हो तो मेरे लिए मेरे हिसाब से ये कंपनी के अंदर आपका इन्वेस्टमेंट बहुत ही ज़्यादा सेफ रहेगा और आपको एक अच्छा सा रिटर्न भी आपको ज़रूर ये देगा। इंटरेस्ट कवरेज रेशियोज भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लगे मुझे। टू थाउजेंड एटीन में one five seven zero sorry one five seven zero point forty one percent है, नाइनटीन में one three one five point seventy five और मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी में हो चुका है वो one forty four point zero three के परसेंटेज फॉर्म में। हालांकि अगर हम इस शेयर की बात करें करंट मार्केट प्राइस, तो that is Sun TV network limited company का जो शेयर है उसका फाइव ईयर का जो हाई प्राइस है वो है one zero nine seven point eight rupees और करंटली शेयर ट्रेड हो रहा है मार्केट में फ्राइडे क्लोजिंग के हिसाब से five one one point eighty five rupees के आसपास ट्रेड हो रहा है। अगर आप इस शेयर के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से फाइव हंड्रेड के नियर जाए अगर प्राइस में तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट करिएगा, आपको एक अच्छा सा रिटर्न देखने को ज़रूर मिलेगा। और इसका फाइव ईयर हाई भी कितना है one zero nine seven, almost ये शेयर आपको हंड्रेड परसेंट डिस्काउंटेड प्राइस पे अभी भी अवेलेबल मिल रहा है। अगर आप इस कंपनी के फंडामेंटल्स अगर आपको अच्छे लगे हो तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अगर आपको इस वीडियो रिलेटेड या फिर इस कंपनी रिलेटेड कोई क्वेश्चन या फिर कोई डाउट भी हो तो वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा ताकि हम उसका सॉल्यूशन आपके सामने जल्द से जल्द ला सकें। So thank you.